एक आयत बनाएँ जिसका क्षेत्रफल दिए गए आयत के क्षेत्रफल के बराबर हो, पर किसी भी भुजा की लंबाई दिए गए आयत की भुजाओं के बराबर ना हो। तो पहले देखते हैं कि हमें दिया क्या गया है। हमें यहाँ पर ये नीला वाला आयत दिया गया है और यहाँ पर हमें ये दिया गया है कि हमें एक दूसरा ऐसा आयत बनाना है जिसका क्षेत्रफल इस वाले आयत के क्षेत्रफल जितना हो। तो पहले तो आखिर क्षेत्रफल होता क्या है? तो क्षेत्रफल हमें बताता है कि अगर हमारे पास कोई आकृति है तो वो आकृति किसी सतह पर कुल कितनी जगह घेरेगी, वह हमें उस आकृति का एरिया या फिर क्षेत्रफल दे देगा। तो देखते हैं कि हमारा ये नीला आयत, इसका क्षेत्रफल कितना है। तो यहाँ पर अगर हम इस ग्रिड को देखें तो हमारे पास ये जो ग्रिड है ये छोटे-छोटे वर्गों या फिर स्क्वायर से मिलकर बना हुआ है और हर एक छोटा वर्ग, इस वर्ग का जो क्षेत्रफल है ये एक वर्ग इकाई के बराबर है। यानी कि अगर हम ये देख लें कि हमारे इस आयत में कुल कितने वर्ग इकाइयाँ हैं तो हमें पता चल जाएगा कि इसका क्षेत्रफल कितना है। तो चलिए गिनते हैं कि ये आयत कुल कितनी वर्ग इकाइयों से मिलकर बना है। तो ये है हमारी पहली वर्ग इकाई, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं और आठवीं। तो हमारा ये आयत ये कुल आठ वर्ग इकाइयों से मिलकर बना हुआ है, यानी ये हमारे इस ग्रिड पर आठ वर्ग इकाइयों की जगह घेर रहा है। तो इसका जो क्षेत्रफल या एरिया है ये भी आठ वर्ग इकाइयों के बराबर होगा। ठीक है, ये तो समझ आ गया हमें। अब हमें एक दूसरा ऐसा आयत बनाना है जिसका कि क्षेत्रफल हमारे इस आयत के बराबर हो, यानी कि हमें एक ऐसा रेक्टेंगल बनाना है जिसका कि एरिया एट स्क्वायर यूनिट्स या आठ वर्ग इकाइयों के ही बराबर हो। लेकिन हमें ये भी दिया हुआ है कि जो भी हम आयत बनाएंगे, जो हमारा नया आयत होगा, उसकी किसी भी भुजा की लंबाई हमारे इस दिए गए आयत की भुजाओं के बराबर नहीं होनी चाहिए, यानी कि हम ठीक ऐसा ही आयत तो नहीं बना पाएंगे। तो पहले देखते हैं कि हमारे इस आयत की भुजाएं आखिर हैं कितनी। तो अगर हम इस ओर को देखें तो यहाँ पर हमारे पास कुल एक इकाई है और अगर हम इसकी लंबाई देखें तो हमारे पास कुल आठ इकाइयों जितनी लंबाई है। यानी कि हम कह सकते हैं कि हमने अपने कुल क्षेत्रफल को, यानी कि आठ वर्ग इकाइयों को कुछ इस तरीके से तोड़ा हुआ है कि हमारे पास एक पंक्ति है और उस एक पंक्ति में हमारे पास कुल आठ वर्ग इकाइयां हैं। यानी कि हम जो दूसरा आयत बनाएंगे उसे हम इस तरीके से तो पक्का से नहीं तोड़ सकते, क्योंकि हमें हमारी भुजाओं की जो लंबाई है वो कुछ और चाहिए, वो एक और आठ के बराबर तो नहीं होनी चाहिए।
तो इसके लिए अब हम सोच सकते हैं कि आठ को हम और किन-किन तरीकों से तोड़ सकते हैं। तो आठ को अगर हम कुछ ऐसे तोड़ें कि हम दो पंक्तियां ले लें और इन दो पंक्तियों में कुल चार वर्ग इकाइयां हों, तो भी तो हमें आठ ही मिल जाता है। तो चलिए ऐसा देखते हैं कि क्या ऐसा कर पाएंगे हम। तो अगर मैं यहाँ पर दो पंक्तियां ले लूँ, ये हो गई मेरी एक और दो पंक्तियां, और हर एक पंक्ति में अगर हम चार वर्ग इकाइयाँ ले लें, ये हो गई हर एक पंक्ति में एक वर्ग इकाई, दो वर्ग इकाई, तीन और चार वर्ग इकाइयाँ। तो यहाँ पर ये वाला जो आयत है, यहाँ पर इसकी भुजा की जो लंबाई है ये दो, दो इकाइयों के बराबर है और इस भुजा की लंबाई चार इकाइयों के बराबर है और इसका जो क्षेत्रफल है ये भी आठ वर्ग इकाइयों के ही बराबर है। एक बार लेकिन पक्का करने के लिए चलिए सारे इसके अंदर जितने भी वर्ग हैं उनको गिन लेते हैं। तो ये हो गई एक वर्ग इकाई, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ वर्ग इकाइयाँ, यानी कि हमारे इस आयत का क्षेत्रफल ये हमारे इस नीले वाले आयत के क्षेत्रफल जितना ही है, लेकिन इसकी भुजा की लंबाई जो है ये अलग है हमारी इस आयत की भुजाओं की लंबाई से। और अगर आप चाहें तो इस आयत को आप इस ग्रिड पर कहीं भी बना सकते हैं, इससे फर्क नहीं पड़ता कि हम कौन से वर्गों को चुन रहे हैं, जब तक कि हम दो पंक्तियां ले लें वर्गों की और हर एक पंक्ति में हमारे पास कुल चार वर्ग इकाइयां हों।